तो चलिए यहाँ पर बात करेंगे Hong Kong international series T twenty जो खेला जाएगा वो खेला जाएगा कुवैत वर्सेस मलेशिया। मलेशिया को हम लोग भली भांति से जांच रहे हैं और देख भी रहे हैं, क्योंकि Malaysia T ten, Malaysia T twenty, ODI सारा कुछ इनका जो डोमेस्टिक मैच होता है खेले तो सारे प्लेयर के बारे में पता है। लेकिन ये बात आपको पता है कि आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में मलेशिया से आगे है कुवैत की टीम। तो दोस्तों अगर यदि आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग के आधार पे देखा जाए तो यहाँ पर देख सकते हो मलेशिया जहाँ 27 पे है इनका रैंकिंग, तो वहीं कुवैत यहाँ पर 25, यानी ज़्यादा का अंतर नहीं है, यानी कि कुवैत यहाँ पर स्ट्रोंग नज़र आती है टी ट्वेंटी आईसीसी रैंकिंग के आधार पे। लेकिन 2018 में एक मुकाबला दोनों टीम आपस में खेली तो वहाँ पर 42 रनों से मलेशिया नहीं विन किया था। तो यानी कुल मिलाकर देखा जाए मलेशिया बहुत सारे डोमेस्टिक मैच, बहुत सारे इंटरनेशनल मैच खेल रहे हैं, तो फिर भी मैं यहाँ पर 55% फिर भी मलेशिया को ही विन करने का चांस मैं दिखाता हूँ। और दोनों टीम कड़क मुकाबला, दोनों में कोई विन कर जाए आपको टेंशन नहीं लेना है। आईसीसी रैंकिंग में कुवैत आगे है तो वैसे मैच के आधार पर देखा जाए अभी रिसेंट तो मलेशिया आगे है। तो मेरे भाई अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा फाइनल टीम जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी यार बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देख रहे होंगे, यहाँ पर आपको जुड़ जाना है, डिस्क्रिप्शन लिंक होगा तो ये टेलीग्राम चैनल पे आ जाओगे, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, तो उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट पे पिन किया हुआ उनकी सहायता से जुड़ना है। यहाँ पर देख सकते हो कल जीएल विन हुआ, काफ़ी खुशी की बात रही। बहुत सारे लोग हमारा स्क्रीनशॉट अपने चैनल पर डाल रहे हैं बड़े बड़े वाले, तो खैर कोई नहीं, कुछ तो उनको हमारे अनुसार अगर प्रॉफिट कुछ हो जाए, कुछ उनको सपोर्ट मिल जाए तो अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर कुवैत की बात की है, कुवैत अपना लास्ट मुकाबला सिंगापुर के खिलाफ यहाँ पर खेल के आ रहा है। तो कुवैत ने पहले गेंदबाजी करते हुए यहाँ पर देखा जाए यासिन पटेल के चार विकेट, सिराज खान काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर तीन विकेट ले गए। इनके अलावा सैयद मोनीब की बात की क्वालिटी गेंदबाज आप कह सकते हो, डेथ ओवर में भी डालते, इन्होंने दो विकेट ले गए। बल्लेबाजी में इनके मीट की बात की, इनके wicket keeper best wicket keeper, लेकिन एवरेज विकेट कीपर सत्रह। इनके अलावा संडरुवन की बात के काफ़ी आक्रामक बल्लेबाज है, थोड़ा सा इस पर ध्यान रखना है, चल पड़े तो पावर प्ले में ही अर्धशतक जड़ सकते हैं। दो चौके दो छक्के। इनके अलावा बी ताहिर यहाँ पर इक्कीस, इडसोन सिल्वा, इनका देखो बल्लेबाजी कोई मतलब फिक्स नहीं है, बहुत नीचे भी आता बहुत ऊपर भी आता, एक दो ओवर भी डालेगा, कुछ भी ओवर नहीं डालेगा, अच्छा गेंदबाजी हुआ चार ओवर भी डालेगा। तो एक ऐसा प्लेयर है जो कुछ भी करेगा, कुछ भी आप अपेक्षा कर सकते हैं कि भाई इनके वजह से विन कर गया या फिर इनके वजह से लॉस कर गया, ऐसा प्लेयर है। इनके अलावा सैयद मोनीब को यहाँ पर ऊपर भेजा गया, लेकिन ये ऊपर आता नहीं। वैसे मैच विनिंग के चांस था और सामने की टीम सिंगापुर कमजोर थी तो वहाँ पर भेजा और दस पे बत्तीस, तीन चौका तीन छक्का।
तो दोस्तों यहाँ पर बात की जाए कुवैत की टीम, दूसरा मुकाबला हांगकांग के खिलाफ खेले, आपको पता है हांगकांग काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, तो यहाँ पर विन करना इनका आसान नहीं था और हुआ भी कुछ ऐसा। बल्लेबाजी यहाँ पर देखा होगा एडसन सिल्वा ने नीचे आया तीस पे छप्पन जरूर जड़ा, छः छक्के आक्रामक बल्लेबाजी, बाकी सब खस्ते साबित यहाँ पर हुए। इनके अलावा अब गेंदबाजी देखी जाए, गेंदबाजी देखी जाए दो विकेटें यहाँ पर गिरा, वहाँ पर देखा जाए तो अदनान एड्रिस ने यहाँ पर एक विकेट पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, सफीक ने भी यहाँ पर एक विकेट ले गए, यानी बाकी गेंदबाज यहाँ पर साधारण दिखाई दी, इनका नतीजा हुआ इनको हार का सामना करना पड़ा। इनके अलावा दोस्तों इनका तीसरा मुकाबला यूएई के खिलाफ हुआ, यूएई को भी कुवैत की टीम हरा के यहाँ पर आई थी, तो काफ़ी अच्छा लगा यूएई की टीम जो कि मजबूत है इनसे। गेंदबाजी में क्या रहा था, गेंदबाजी कुछ खास नहीं रहा, सिराज खान ने एक विकेट ले गए, मोहम्मद शफीक एक विकेट, सैयद मुनीब ने भी एक विकेट ले गए। बल्लेबाजी अच्छा खासा रहा, सारे लोगों का छोटा छोटा योगदान था और अच्छा योगदान था, दोनों ओपनर ने अच्छा शुरुआत दिया था यहाँ पर। इनके अलावा इटसन सिल्वा जो कि आक्रामक बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं, मोहम्मद असलम कैप्टन ने भी अच्छा योगदान दिया, इनके बल पर इन्होंने विन कर गया। अब दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे मलेशिया की टीम, ज़्यादा इनका स्कोर कार्ड मायने नहीं क्योंकि सारे प्लेयर के बारे में हम लोग पता है, वो भी ताज़ा तरीन पता है। तो खैर देख लेते हैं यहाँ पर जुवैदी के बाद के आक्रामक बल्लेबाज भी सिंह कैप्टन भाज के लिए बेस्ट ऑप्शन, लेकिन हाँ इंटरनेशनल में थोड़ा कम गेंदबाजी करवाता है याद रखना, लेकिन फिर भी कैप्टन भाज देंगे और देना भी चाहिए, दो तीन ओवर ये डालने का क्षमता रखता है। अहमद फैज सबसे आक्रामक बल्लेबाज देखा जाए तो जैसे कि भारत के लिए विराट कोहली, इंग्लैंड के लिए जोई रूट, इनके अलावा न्यूजीलैंड के लिए केन विलियमसन, तो मलेशिया के लिए यहाँ पर अहमद फैज अपने टीम के कैप्टन काफ़ी मतलब बढ़िया गेंदबाजी करता है, छोटे कद के लेकिन लगभग रन मार जाते हैं, तो काफ़ी बढ़िया हो सके इस मैच में फ्लॉप साबित हो जाए वो अलग की बात है, लेकिन रेगुलर ये चलने वाले प्लेयर में से हैं। अब इनकी गेंदबाजी देखी जाए, गेंदबाजी ठीक ठाक रहा, आखिरी के दो गेंदबाजों ने दो तीन ओवर डाला नहीं लिया, बाकी ऊपरी क्रम सारे ने एक एक विकेट लिया। फिटरी शाम पे थोड़ा खास नजर रखना, क्वालिटी स्पिनर है, रन भी बल्ले से कुछ योगदान देते हैं, लेकिन फिटरी शाम यहाँ पर सेकेंड इनिंग पे होंगे कारगर साबित, और फर्स्ट इनिंग पे होंगे रिजवान हैदर जो कि डेथ ओवर में डालेंगे, वो भी विकेट पे ही गेंदबाजी करते हैं, तो बोल्ड भी करने के चांस रहेंगे। इनके अलावा मोहम्मद वफीक की बात किया है, ये जीएल का ट्रंप कार्ड होने वाला है, ये भी काफ़ी डेथ ओवर में गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं। भी सिंह तीन ओवर इनका कंफर्म मान लो, यहाँ पर चार ओवर डाला। सरविन मुनियंडीज कई बार चार ओवर कराया जाता है, कई बार दो ओवर, कई बार एक भी ओवर नहीं, तो ये आपको भी याद रखना और हमें भी। तो दोस्तों दूसरा मुकाबला देखा जाए सिंगापुर के खिलाफ मलेशिया की टीम खेली, मलेशिया ने टूट कर पड़े थे सिंगापुर पे। यहाँ पर अहमद फैज, मैंने कहा ना यहाँ पर देख सकते छियासी का योगदान दिया। सैयद अजीज आते ही भैया इनको बाउंड्री ही दिखाई देता, छक्के चौके जड़ते। सैयद अजीज सबसे आक्रामक बल्लेबाज इनका। भी सिंह थोड़ा समझदारी से खेलते हैं, अहमद फैज सिचुएशन को समझते हैं, और सैयद अजीज भाई रन बनाओ, चाहे जैसे रन बने रन बनाओ, इस पे ये खासियत है और आक्रामक खेलते हैं। जुबैदी के बाद क्या वो बाएं हाथ का ये भी आक्रामक बल्लेबाज है, लेकिन अभी देखो हाल फिलहाल फॉर्म ना काफ़ी खराब रहा है जुबैदी का इंटरनेशनल मैच में, सॉरी इंटरनेशनल डोमेस्टिक मैच में देखोगे तो।
अब इनकी गेंदबाजी देखी जाए, गेंदबाजी ठीक ठाक रहा यहाँ पर। फिटरी शाम जिनके बारे में मैंने बोला क्वालिटी गेंदबाज है, तीन विकेट लेकर इन्होंने साबित किया। सैयद अजीज कितना ओवर डालेगा, क्या डालेगा भी नहीं, ये एक बड़ा समस्या रहेगा। सैयद अजीज एक बेहतरीन ऑलराउंडर है। हाल फिलहाल इनसे कुछ गेंदबाजी कराया गया था, यहाँ पर देख सकते हो। इनके अलावा सारे गेंदबाज यहाँ पर देख सकते हो। भी सिंह से दो ही ओवर करा गए, एक मिडन साथ एक विकेट ले गए, रिजवान हैदर एक विकेट यानी सामने एक टीम काफ़ी सस्ते में निपट गई तो ज़्यादा मायने रहा नहीं था। तो दोस्तों अगला चीज़ यहाँ पर महत्वपूर्ण है, जब दोनों टीम आपस में खेली थी तो क्या हुआ था भाई। कुवैत का देखा जाए आईसीसी रैंकिंग आगे जरूर है, लेकिन कुवैत यहाँ पर 120 रन पे ही ऑल आउट हो गई। टारगेट यहाँ पर जो मलेशिया की टीम दिया था एक सौ बासठ रन का यहाँ पर टारगेट दिया था, जहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ये सारिफ खेले थे, ये 2019 की बात है। वहाँ पर भी अहमद फैज थे, भी सिंह थे, उस टाइम इन लोग का फॉर्म उतना बेहतर नहीं था। गेंदबाजी में यहाँ पर देखा जाए दो विकेटें मोहम्मद हसन ले गए, ये भी Dream11 का हिस्सा नहीं है, सिराज खान है, मोहम्मद असलम है, तो ये लोग थे। इनके अलावा बल्लेबाजी देखी जाए कुवैत की तो पूरी तरह से क्लोप्स रहा, लेकिन मोहम्मद कासिफ इक्यावन जड़े थे। और गेंदबाजी में सैयद अजीज दो विकेटें ले गए, परविंदर सिंह दो विकेटें ले गए थे, फिटरी शाम भी उस टाइम खेल रहे थे दो विकेटें, मोहम्मद शहादत तीन विकेटें, तो ऐसा रहा था। तो 2019 काफ़ी टाइम हो गया, बहुत सारे प्लेयर बदलाव भी आए, फिर भी हम लोगों ने देख लिया ताकि बेहतर कर पाए। तो दोस्तों चलिए कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। फ्री में टी शर्ट हो, डिस्काउंट हो, कैश बोनस हो, सारे लोगों को मैंने फ्री में ही दिलवाया था जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब करके रखा था। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों चलिए एक टीम जो मैं यहाँ पर ऑलरेडी बना के रखा हूँ, सीधे उनके ऊपर बात करते हैं। विकेट कीपिंग में इनसे बेहतर कोई नहीं होना चाहिए। वान महमूद की बात करें, खेलेंगे भी तो काफ़ी नीचे आएंगे। और सनड्रूबन यहाँ पर ये भी आक्रामक बल्लेबाज है, यहाँ पर जुबैदी, दोनों में से एक कोई ना कोई फ्लॉप जाएगा हमारा जहाँ तक मानना है। लेकिन भैया दोनों में से जो एक टीकेगा वो आक्रामक बल्लेबाजी भी करेगा, तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रिडिक्शन करना मुश्किल हो रहा। अहमद फैज को तो मैं पिक करूंगा, ये चले ना चले, लेकिन इनका चलने का ज़्यादातर चांस रहता है। बी ताहिर यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है, इनके ऊपर भी जा सकते हो। इनके अलावा यहाँ पर कोई अन्य खेलेगा तो इन लोग का आपको पता है, मोहम्मद आमिर अजीम, ए खान मलिक, ये लोग खेलेंगे तो बाद में हम लोग डिस्कस कर लेंगे, और बाकी तो पता है। अब यहाँ पर देखा जाए ये एक बढ़िया प्लेयर, थोड़ा अनुभवी है, नफीर की बात की अगर यदि खेलते तो इनके ऊपर बात करेंगे, वरना अभी चलते हैं। भी सिंह को यहाँ पर पिक किया, सरविन मुनियंडी को यहाँ पर पिक करना चाहिए, बल्लेबाजी में थोड़ा सा नीचे आते हैं लेकिन गेंदबाजी भी करता है, तो वो बात की बात है, देख लेंगे। यहाँ पर जो मुझे चार बेहतर ऑलराउंडर लगा मैंने पिक किया। गेंदबाजी में एस मोइन, फिटरी शाम, इनके अलावा रिजवान हैदर। अब देखो यहाँ पर सारे के सारे ऐसे, यहाँ पर देखा इड्रूस की बात करें ये बेहतर है, जुर्बानी बेहतर है, इनके अलावा विजय यूनी बेहतर है, यश पटेल बेहतर है, आरखान मलिक बेहतर है। तो भैया लाइनअप आने के बाद ही कर सकते हैं, अब तो ग्यारह प्लेयर से तो ज़्यादा पिक नहीं कर सकते। तो फिलहाल ग्यारह, उसमें से ग्यारह को मैंने जो बेस्ट लगा मैंने यहाँ पर पिक किया। बीसी यहाँ पर सिराज खान कैप्टन मैंने भी सिंह को दिया। तो दोस्तों फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव करके रख लो, लेकिन हाँ ये टीम हमारा फाइनल नहीं होगा। फाइनल टीम जो आएगी वो टेलीग्राम चैनल पे आएगी, Domestic Playing11 पे, तो वहाँ पर आपको जुड़े रहना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो मेरे भाई मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ और आशा करता हूँ लक्ष्मी बिसारी ओल भगवान की कृपा से ये मुकाबला हम लोग बेहतर जाए और विनिंग का चांस बहुत ही ज़्यादा आए।